हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। फ्रेंड्स, digipay का न्यू वर्जन आ गया है 6.5, जिसके अंदर cash deposit की सर्विस आ गई है। इसके लिए हमने पहले भी वीडियो बना दिया था, तो आप सभी लोगों ने उस वीडियो को बहुत अच्छी तरीके से देखा है। लेकिन बहुत सारे कमेंट आए थे कि digipay में अभी cash deposit नहीं आया, तो अभी digipay के अंदर फाइनली cash deposit आ गया है। अब हमारे को digipay के अंदर cash deposit option कैसे मिलेगा, तो सबसे पहले अपन यहाँ पर गूगल प्ले स्टोर को इस तरीके से ओपन कर लेते हैं और digipay को सर्च करते हैं। तो यहाँ पर अपडेट का भी ऑप्शन आ गया है और न्यू वर्जन digipay आ गया है। तो हम यहाँ पर digipay पे क्लिक करते हैं। सबसे पहले अपडेट नहीं करेंगे, हम अनइंस्टॉल करेंगे पुराने वाली एप्लीकेशन को। तो अनइंस्टॉल पे क्लिक करके अनइंस्टॉल कर लिया है। अब हम यहाँ से बैक करते हैं, वापस से digipay को सर्च करते हैं। उसके बाद में यहाँ पर digipay पे क्लिक कर लेते हैं, इंस्टॉल पे क्लिक करते हैं। तो ये हमारा न्यू वर्जन है, ये बिल्कुल इंस्टॉल हो जाएगा digipay का। तो इसके अंदर हमारे को कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी और cash deposit option है वो हमारे को मिल जाएगा। तो यहाँ पर एट पॉइंट इकतीस एम बी की ये एप्लीकेशन है, तो ये इस एप्लीकेशन को अपन इंस्टॉल करके चेक करते हैं। उसके बाद में आपको दिखाते हैं कि इसके अंदर क्या-क्या न्यू अपडेट देखने को मिल रहा है और फाइनली हमारे को cash deposit option मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। तो यहाँ पर हमारी एप्लीकेशन है बिल्कुल इंस्टॉल हो गई है। इसके बाद में हम यहाँ पर ओपन पे क्लिक कर लेते हैं और यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक कर लेते हैं, अलाउ कर देते हैं, अलाउ कर देते हैं और यहाँ पर सी एस सी I D है वो लगा देते हैं। उसके बाद में यहाँ पर प्रोसीड पे क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर काफ़ी लोगों का कमेंट ये आता है कि सर हमारे मोबाइल के अंदर ओ टी पी डालने के बाद में आगे कोई भी प्रोसेस नहीं होता है। तो यहाँ पर अपने सी एस सी टीम से बात कीजिए, यहाँ पर अपने मोबाइल का फ़ॉन्ट है उसको छोटा कीजिए। तो यहाँ पर हमारा ओ टी पी जनरेट हो गया है, हम यहाँ पर ओ टी पी डाल देते हैं। ओ टी पी डालने के बाद में यहाँ पर वेरीफाई ओ टी पी पे क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद में यहाँ पर राइट करना है और यहाँ पर स्कैन एंड प्रोसीड पे क्लिक कर लेना है। तो उसके बाद में अपन यहाँ पर स्कैन एंड प्रोसीड पे क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर डिवाइस नॉट कनेक्टेड एरर आने लग गया है। तो इसको अपन यहाँ पर ऑफ करते हैं और डिवाइस एरर का एरर है उसको हटाते हैं। तो सबसे पहले अपन अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन करते हैं, एडिशनल सेटिंग ओपन करते हैं, ओ टी जी को ऑन कर लेते हैं। उसके बाद में यहाँ से ओके कर लेते हैं। अब हम digipay को चेक करते हैं कि digipay ओपन हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर स्कैन एंड प्रोसीड पे क्लिक करते हैं। तो अभी भी no R D service available आ रहा है। तो यहाँ से अपन इसको ओके कर लेते हैं और यहाँ पर जो हमने मंत्रा की ड्राइवर डाउनलोड किए हुए हैं इसको यहाँ से ओपन कर लेते हैं। आर डी सर्विस को यहाँ पर कैप्चर टेस्ट पे क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर ऊपर वाले तीनों ऑप्शन है वो ग्रीन आने चाहिए, तो ये ग्रीन आ गए हैं। अब हम वापस से digipay को ओपन करते हैं, स्कैन एंड प्रोसीड पे क्लिक करते हैं। तो बायोमेट्रिक डिवाइस के अंदर लाइट आ गई है और हमने फिंगर भी रख दिया है और यहाँ पर हमारा digipay ओपन हो रहा है। तो यहाँ पर ऑथेंटिकेशन सक्सेसफुल हो गया है और यहाँ पर digipay ओपन हो गया है। तो यहाँ पर आप ऊपर देख रहे हो, यहाँ पर ये यहाँ से डिपॉजिट का ऑप्शन आ गया है और बाकी यहाँ पर मनी ट्रांसफ़र का अभी तक ऑप्शन नहीं है। तो हम यहाँ पर डिपॉजिट पे क्लिक करते हैं।
तो यहाँ पर सेलेक्ट बैंक पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Airtel payment bank, Andhra bank, AU small finance bank, Canara bank, central bank, यहाँ पर इस तरीके से इतनी सारी बैंकिंग है वो आ चुकी है। तो इन सभी बैंक में आपका अगर अकाउंट है तो यहाँ पर आप cash deposit को कर सकते हैं। तो यहाँ पर इतनी सारी बैंक है वो आ चुकी है। तो हम यहाँ पर सबसे पहले एयरटेल बैंक को सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर आधार नंबर लगा देते हैं। उसके बाद में यहाँ पर मोबाइल नंबर लगा देते हैं। उसके बाद में यहाँ पर कम से कम सौ रुपये अपन यहाँ पर cash deposit को देख के सौ रुपये यहाँ पर लगा करके यहाँ पर राइट लगा करके यहाँ पर स्कैन एंड प्रोसीड पे क्लिक करके और कस्टमर का बायोमेट्रिक यहाँ पर लगाने के बाद में चेक करते हैं कि cash deposit हो रहा है। तो यहाँ पर हमारा cash deposit है ये सक्सेसफुल हो गया है एयरटेल पेमेंट बैंक के अंदर। तो इस प्रकार से आप अपने digipay से cash deposit कर सकते हैं। तो हमारे मोबाइल के अंदर मैसेज भी आ गया है एयरटेल पेमेंट बैंक का कि आपका cash deposit हो गया है। तो इस प्रकार से आप digipay के अंदर cash deposit का ऑप्शन को यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए और आपके मन में कोई भी सवाल है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। ये वीडियो मैंने पूरा प्रोसेस आप लोगों के लिए लाइव बनाया है, तो कम से कम एक लाइक और एक कमेंट करने को ज़रूर बनता है और बाकी आपकी मर्ज़ी है।